उपलब्धियाँ क्या थी, हम इस वीडियो के माध्यम से जानने की कोशिश करेंगे। अचीवमेंट ऑफ पुष्यमित्र शुंग। देखिए सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको सबसे पहले दो टाइप के प्रश्न बन सकते हैं। पुष्य शुंग कौन थे, शुंगों की उत्पत्ति के बारे में बता देना, शुंग वंश की स्थापना किसने की, पुष्यमित्र शुंग ने की, ये थोड़ा सा आप उल्लेख कर देना। अब प्रश्न ये आता है कि पुष्यमित्र शुंग कौन था और उसकी उपलब्धियाँ क्या थी। जब ये प्रश्न आपके सामने आता है तो बी ए पार्ट थर्ड ईयर के बी ए पार्ट फ़र्स्ट ईयर के अनुसार ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है और यहाँ से एक प्रश्न आएगा। तो पुष्यमित्र की उपलब्धियाँ, अचीवमेंट्स ऑफ़ पुष्यमित्र हम पढ़ रहे हैं। पुष्यमित्र अंतिम मौर्य नरेश बृहद्रथ का प्रधान सेनापति था, ठीक है ना। क्या था ये? प्रधान सेनापति था, याद रखना। किसका? अंतिम मौर्य नरेश कौन है? बृहद्रथ, ठीक है। उसके प्रारंभिक जीवन के विषय में हमें कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती है। दिव्य विधान से केवल ये पता चलता है कि पुष्य धर्म का पुत्र था। सभी साधन उसके इतिहास के प्रारंभिक जीवन से ही करते हैं, ठीक है। ज्ञात क्या होता है कि सेना का निरीक्षण करते समय बृहद्रथ, यानी एक दिन जब बृहद्रथ अंतिम मौर्य शासक जो था वो सेना का निरीक्षण कर रहा था और पुष्यमित्र शुंग उसके साथ था, तो उसने उसके धोखे से हत्या कर दी। पुराण तथा बाणभट्ट के हर्षचरित दोनों में इस घटना का उल्लेख हुआ है। पुराणों में सेनानी पुष्यमित्र बृहद्रथ की हत्या कर 36 वर्षों तक राज करेगा ऐसा उल्लेख मिलता है। हर्षचरित में इस घटना का वर्णन इस प्रकार हुआ है कि अनार्य सेनानी पुष्यमित्र ने सेना दिखाने के बहाने अपने प्रज्ञा दुर्बल बुद्धिहीन स्वामी बृहद्रथ की हत्या कर दी। तो ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है कि पुराणों में सेनानी पुष्यमित्र बृहद्रथ की हत्या कर छत्तीस वर्ष तक राज करेगा, एक तो ये चीज़ याद रखना। और हर्षचरित में इस घटना का उल्लेख ये हुआ कि अनार्य सेनानी जो पुष्यमित्र है उसने सेना दिखाने के बहाने हैं अपनी प्रज्ञा दुर्बल, यानी जो बुद्धिहीन था, बुद्धि से दुर्बल था, अपने स्वामी बृहद्रथ की हत्या कर दी। पुराण हर्षचरित और वाल्मीकि का अग्निमित्र सभी में पुष्यमित्र के लिए सेनानी तथा सेनापति की उपाधि का प्रयोग मिलता है, जबकि उसके पुत्र अग्निमित्र को राजा बताया गया है, ठीक है। तो यानी निश्चित रूप से स्वतंत्र राजा नहीं था या ऐसा कुछ अनुमान अपन लगा सकते हैं, लेकिन इसकी उपाधि जो थी वो क्या थी? सेनानी थी। क्या थी? सेनानी, ठीक है। और जिसका पुत्र था अग्निमित्र, जिसका मालविका अग्निमित्र में विशेष रूप से उल्लेख मिलता है, वो अग्निमित्र को राजा बताया गया है। इस आधार पर कुछ विद्वानों का विचार है कि पुष्यमित्र कभी राजा बना ही नहीं। बृहद्रथ को पदच्युत करने के पश्चात उसने अपने पुत्र को राजा बना दिया था, किंतु इस प्रकार का विचार तर्कसंगत नहीं लगता। हमें ज्ञात है कि पुष्यमित्र ने स्वयं दो अश्वमेघ किए थे। इससे प्राचीन भारत में राजसत्ता का प्रतीक माना जाता था। इससे स्पष्ट है कि उसने राज्यभार ग्रहण किया था, यानी वो स्वतंत्र शासक था। प्रमुख उपलब्धियों की जब अपन चर्चा करते हैं तो इसने कुछ युद्ध लड़े थे, उन युद्धों में क्या परिणाम रहा ये देखेंगे हम लोग। तो देखिए, पहला युद्ध था वो विदर्भ का युद्ध था, और ये मालविका अग्निमित्रम जो ग्रंथ है कालिदास का, उसके माध्यम से पता चलता है कि पुष्यमित्र के समय विदर्भ का जो प्रांत था वो यज्ञसेन के नेतृत्व में स्वतंत्र हो गया था। यज्ञसेन कौन था? यज्ञसेन बृहद्रथ के सचिव का साला था। उसने शुंगों को स्वाभाविक शत्रु बताया गया है। क्या बताया गया? शुंगों का स्वाभाविक शत्रु किसे कहा गया है? यज्ञसेन को शुंगों का स्वाभाविक शत्रु कहा गया और इसके नेतृत्व में जो है वो स्वतंत्र हो गया। अब देखिए आगे, पुष्यमित्र ने क्या किया? बृहद्रथ की हत्या के पश्चात उसके सचिव को कारागार में डाल दिया। इस नाटक के अनुसार, मालविका अग्निमित्र के अनुसार पुष्यमित्र का पुत्र जो अग्निमित्र था वो विदिशा का राज्यपाल था और उसका मित्र था माधवसेन, जो विदर्भ नरेश यज्ञसेन का चचेरा भाई होता था, परंतु दोनों के संबंध अच्छे नहीं थे। यानी माधवसेन जो है वो विदर्भ का राजा होना चाहिए था, लेकिन जो है वो बना कौन था? वो यज्ञसेन बना था। तो दोनों के संबंध इनके अच्छे नहीं थे।
ऐसा लगता है कि विदर्भ की गद्दी के लिए यक्षसेन का प्रतिद्वंदी जो था वो दावेदार था। एक बार विदिशा जाते समय उसने यक्षसेन के अनंतपाल को बंद को बंदी बना लिया। अग्निमित्र ने यक्षसेन से अपने मित्र माधवसेन को तत्काल मुक्त, यानी अग्नि यक्षसेन ने क्या किया भाई, माधवसेन उसका प्रतिद्वंदी था, तो यक्षसेन ने क्या किया, उसको बंदी बना लिया। और जब बंदी बना लिया तो अग्निमित्र ने यक्षसेन से कहा कि मेरे मित्र को मुक्त करें, ठीक है। तो यक्षसेन ने शर्त रखी कि यदि उसका संबंधी मौर्य नरेश का उस सचिव जिसे पुष्यमित्र शुंग ने बंदी बना रखा है, यदि उसको छोड़ दिया जाए तो माधवसेन को मुक्त कर देगा। इस पर अग्निमित्र ने अपने सेनापति वीरसेन को तुरंत विदर्भ पर आक्रमण करने के लिए प्रोत्साहित किया कि यदि वो शर्त रख रहा है तो हमें आक्रमण करना है। और यक्षसेन पराजित हुआ और विदर्भ राज्य जो है वो दो भागों में बांट दिया गया। तो इस युद्ध का परिणाम क्या हुआ, विदर्भ राज्य का जो तत्कालीन राजा था वो यक्षसेन था और उसको हार हुई और विदर्भ राज्य के दो भागों में बांट दिया गया। और वर्धा नदी जो है दोनों राज्यों की सीमा मान ली गई। इस राज्य का एक भाग माधवसेन को प्राप्त हुआ। दोनों ने पुष्यमित्र को अपना सम्राट मान लिया और पुष्यमित्र का प्रभाव क्षेत्र नर्मदा नदी के दक्षिण तक विस्तृत हो गया। इस प्रकार इस नाटक के अनुसार अग्निमित्र ने अल्प समय में विदर्भ की स्वाधीनता को नष्ट कर दिया, क्योंकि उससे अपनी स्थिति सुदृढ़ करने का पूरा समय नहीं मिल पाया था। वस्तुतः वह नए नए रोपे गए पौधों की भांति था जिसकी जड़ें अभी जम नहीं पाई थी जिसे शीघ्र उखाड़ा जा सकता था। इससे भी सूचित होता है कि विदर्भ युद्ध पुष्यमित्र द्वारा मौर्य साम्राज्य पर अधिकार करने के तत्काल बाद प्रारंभ हुआ और बृहद्रथ का सचिव इस समय पुष्यमित्र का प्रबल राजनीतिक प्रतिद्वंदी बना हुआ था। ऐसा लगता है कि बृहद्रथ के समय में मगध साम्राज्य के दो प्रमुख गुट थे। पहले का नेतृत्व बृहद्रथ के सचिव ने किया, दूसरे नेतृत्व सेनापति पुष्यमित्र कर रहा था। सचिव का जो संबंधी यक्षसेन था वो विदर्भ का था, था पुष्यमित्र का पुत्र अग्निमित्र विदिशा का राज्यपाल बनाया गया था। तो जब पुष्यमित्र ने पाटलिपुत्र पर अधिकार कर लिया था, सचिव को बंदीगृह में डाल दिया, तो यक्षसेन ने अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी, क्योंकि उस सचिव का साला होने के कारण वो शुंगों का स्वाभाविक शत्रु बन गया। इस प्रकार विदर्भ युद्ध लगभग कब लड़ा गया, एक सौ चौरासी। सो सिंपल सी बात याद रखनी है, समझना है कि विदर्भ जो युद्ध है वो पुष्यमित्र के पुत्र अग्निमुत अग्निमित्र ने स्पेशली इसको किया था और इसमें उसकी विजय हुई और विदर्भ राज्य के दो भाग बांट दिए गए और अपने एक भाग माधवसेन को दिया गया और एक यक्षसेन को, और दोनों ने पुष्यमित्र को अपना राजा स्वीकार कर लिया। दूसरी उपलब्धि में देखते हैं यवनों का आक्रमण हुआ। पुष्यमित्र के शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण घटना यवनों के भारतीय आक्रमण के विभिन्न साक्ष्यों पर चलता है कि यवन आक्रमणकारी बिना किसी अवरोध के पाटलिपुत्र के अत्यंत निकट आ गए। इस आक्रमण की चर्चा पतंजलि के महाभाष्य, गार्गी संहिता और कालिदास के मालविका अग्निमित्र नाटक में मिलती है। तो ये प्रश्न बहुत बार आता है कि इस आक्रमण की चर्चा कहाँ मिलती है। पतंजलि पुष्यमित्र के पुरोहित थे। उन्होंने महाभाष्य में अपने अद अन लंग का प्रयोग समझाते हुए लिखा कि यवनों ने साकेत पे आक्रमण किया, यवनों ने माध्यमिका पे आक्रमण किया। गार्गी संहिता में स्पष्ट इस आक्रमण का उल्लेख हुआ, जहां बताया गया है कि दुष्ट विक्रांत यवनों ने साकेत, पांचाल और मथुरा को जीता, पाटलिपुत्र तक पहुंच गए। प्रशासन में घोर अव्यवस्था उत्पन्न हो गई, प्रजा व्याकुल हो गई, परंतु उनमें आपस में संघर्ष छिड़ गया और मध्य देश में नहीं रुक सके। ये निश्चित नहीं कि इस यवन आक्रमण नेता कौन था। कुछ विद्वान उसका नेता डेमेट्रियस को, कुछ मेनांडर को मानते हैं। नगेंद्र नाथ घोष के विचार में भारत पे दो यवन आक्रमण हुए थे। प्रथम पुष्यमित्र शासनकाल के प्रारंभिक दिनों में हुआ, जिसका नेता डेमेट्रियस था, और द्वितीय उसके शासनकाल के अंतिम दिनों में हुआ, जो उसका नेता मिनांडर था। तो दो आक्रमण हुए, अब कौन सा किसके समय में हुआ ये क्लियर तो नहीं हो रहा। इसके विपरीत टोर्न ने यवन एक यवन आक्रमण का समर्थन किया है और उसके अनुसार इस आक्रमण का नेता जो था वो डेमेट्रियस था, परंतु वह अपने भाई एपिलोडोट्स और सेनापति मिनांडर को भी लाया था। उसने अपनी सेना को दो भागों में विभाजित किया। प्रथम भाग का नेतृत्व उसने स्वयं ग्रहण किया। यह भाग सिंधु को पार कर चित्तौड़ हेतु पाटलिपुत्र पहुंच गया और दूसरा सैन्य दल मिनांडर के नेतृत्व में मथुरा, पांचाल और साकेत के रास्ते पाटलिपुत्र पहुंचा। तो ये अलग अलग मत हैं, टोर्न अलग कहता है, ठीक है। तो टोर्न ने दो भागों में बांटा है, लेकिन डेमेट्रियस को मुख्य माना है। नगेंद्र नाथ घोष कहता है कि डेमेट्रियस और मिनांडर जो हैं वो दोनों के आक्रमण हुए हैं, ठीक है। और आगे देखिए, कैलाश चंद्र ओझा के अनुसार मगध पे डेमेट्रियस अथवा मिनांडर के समय कोई यवन आक्रमण नहीं हुआ। कैलाश चंद्र ओझा कहते हैं कोई आक्रमण ही नहीं हुआ इन दोनों के समय। मध्य गंगा घाटी में यवन इन दोनों में बहुत बाद में शक और पहलू के दबाव से प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व में आए। यदि इस मत को स्वीकार किया जाए तो मानना पड़ेगा कि पुष्यमित्र शुंग के समय भारत में कोई आक्रमण नहीं हुआ। लेकिन जो है वो कालिदास का मालवीय अग्निमित्रम गार्गी संहिता इस बात का उल्लेख करते हैं, पुराणों में उल्लेख है। तो ये संभवतः मौर्य नरेश बृहद्रथ के शासनकाल में आक्रमण हुआ था और सेनापति के रूप में पुष्यमित्र ने यवनों को परास्त किया था और इसी लोकप्रियता का फायदा उठाकर उसने बृहद्रथ की हत्या कर दी। राजा बनने के बाद पुष्यमित्र को दूसरे यवन आक्रमण का सामना करना पड़ा। ए के नारायण का विचार है कि मध्य भारत पर यवनों का एक ही आक्रमण हुआ और पुष्यमित्र के शासनकाल में अंतिम हुआ, इसका नेता मिनांडर था। इसके अनुसार डेमेट्रियस कभी भी काबुल घाटी से आगे नहीं बढ़ सका था, परंतु संपूर्ण प्रश्न इतना उलझा हुआ कि इस विषय में निश्चित रूप से कुछ भी कहना दुष्कर है। वास्तविकता जो भी हो, पुष्यमित्र के समय में संभवतः आक्रमण हुआ होगा, लेकिन उसे असफल कर दिया गया। और ये युद्ध जो हुआ वो पुष्यमित्र, मालवीय अग्निमित्र कहता है कि पुष्यमित्र के यज्ञ का घोड़ा उसके पुत्र वसुमित्र के नेतृत्व में घूमते हुए सिंधु नदी किनारे यवनों द्वारा पकड़ लिया गया। इस पर दोनों सेनाओं में भयंकर युद्ध हुआ। वसुमित्र ने यवनों को पराजित किया और घोड़े को पाटलिपुत्र ले आया। इससे सिंधु नदी जो है के समीकरण के विषय मतभेद है, यानी वसुमित्र ने यवनों को पराजित किया, स्पेशली इस घटना के माध्यम से लगता है। रेपसन के अनुसार ये पंजाब की सिंधु न होकर मध्य भारत की चंबल की सहायक नदी काली सिंधु अथवा यमुना की सहायक सिंधु है। रमेश चंद्र मजमूदार इसे पश्चिमी उत्तर भारत की सिंधु नदी मानते हैं। जैस नेगी ने मालविका अग्निमित्र के अंतर साक्ष्य से उदाहरण देकर स्पष्ट किया है कि सिंधु नदी से तात्पर्य वस्तुतः पश्चिमोत्तर की प्रसिद्ध सिंधु नदी से ही है। उनके अनुसार विदर्भ और यवन युद्ध दोनों ही समकालीन घटनाएं हैं। स्वयं नाटक से स्पष्ट होता है कि अग्निमित्र ने दोनों युद्धों में विजय का समाचार एक ही समय प्राप्त किया। तो ये कालिदास के माध्यम से जानकारी मिलती है, देख लेना, कोई विशेष नहीं है चीज़ें। यवनों को परास्त करना निश्चित रूप से पुष्यमित्र शुंग की एक महान सफलता थी। के पी जायसवाल ने हाथी गुफा लेख के आधार पर प्रतिपादित किया है कि कलिंग राज खारवेल ने अपने शासनकाल के बारहवें वर्ष में बृहस्पति नामक मित्र नामक जिस मगध राजा को पराजित किया था पुष्यमित्र शुंग था। के पी जायसवाल का मत है, किंतु सभी विद्वान इसको स्वीकार नहीं करते। खारवेल की तिथि ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी की है, अतः वह पुष्यमित्र का समकालीन नहीं हो सकता। हाथी गुफा लेख में वर्णित मगध का राजा और पुष्यमित्र दोनों भिन्न भिन्न व्यक्ति प्रतीत होते हैं, तो दोनों का समीकरण करना सही प्रकार से उचित नहीं होता। तो दो प्रमुख विजय थी, वो थी यवनों को पराजित करना और दूसरी पहली विजय थी विदर्भ की विजय। ये दो प्रमुख विजय माल पुष्यमित्र शुंग की मानी जाती हैं।
साम्राज्य शासन क्या था? देखिए, पुष्यमित्र प्राचीन मौर्य साम्राज्य के मध्यवर्ती भाग को सुरक्षित रख सकने में सफल रहा। उसके साम्राज्य में अयोध्या और विदिशा दोनों शामिल थे। अयोध्या के लेख में पुष्यमित्र का उल्लेख मिलता है। विदिशा में उसके पुत्र अग्निमित्र शासन करता था। मालविका अग्निमित्र के अनुसार विदर्भ का राज्य उसके अधीन था। द्विवदानो तारनाथ के उनके अनुसार जालंधर और शाकल पर भी उसका अधिकार था। इस प्रकार उसका साम्राज्य उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में बरार तक और पश्चिम में पंजाब से लेकर पूर्व में मगध तक विस्तृत था और पाटलिपुत्र इस साम्राज्य की राजधानी थी। याद रखना है कि पुष्यमित्र शुंग के साम्राज्य की राजधानी जो थी वो क्या थी? पाटलिपुत्र थी। पुष्यमित्र की शासन व्यवस्था के विषय में हमें ज्ञात नहीं, ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती। लगता है कि उसने मौर्य साम्राज्य के प्रशासन के स्वरूप को बनाए रखा। मनुस्मृति के आधार पर कहा जा सकता है कि सम्राट अपनी देवी उत्पत्ति में विश्वास रखता था, यानी कि हमारी उत्पत्ति हमें ईश्वर ने भेजा है और हम ईश्वर के आदेश के तहत ही शासन कर रहे हैं, ये मानते थे उस समय के। के पी जायसवाल का विचार है कि मनु ने राजा की देवी उत्पत्ति का सिद्धांत पुष्यमित्र के ब्राह्मण साम्राज्य का समर्थन करने के उद्देश्य से प्रतिपादित किया था। और ये मनु ने बताया है, मनु ने कहा कि बालक राजा का अपमान नहीं करना चाहिए क्योंकि मनुष्य में स्थित महान देवता होता है, किंतु इसका अर्थ ये नहीं कि शासक निरंकुश होता था, व्यवहार में वो धर्म और व्यवहार के अनुसार शासन करता था। तो मनु ने प्रजापालन और प्रजा रक्षण को राजा का सर्वश्रेष्ठ धर्म घोषित किया। साम्राज्य के विभिन्न भागों में राज, राजकुमारों को नियुक्त करने की परंपरा थी। वायु पुराण में कहा गया कि पुष्यमित्र ने अपने पुत्रों को साम्राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में शासक नियुक्त किया था। मालविका अग्निमित्र से पता चलता है कि उसका पुत्र अग्निमित्र विदिशा का राज्यपाल था। अयोध्या लेख के अनुसार धनदेव कौशल का राज्यपाल था। वसुमित्र के उदाहरण से भी स्पष्ट है कि राजकुमार सेना का संचालन करते थे। मालविका अग्निमित्र में अमात्य परिषद और महाभाष्य में सभा का उल्लेख हुआ है। तो ये मौर्यकालीन मंत्रिपरिषद के समान ही थी। कोटली के अनुसार मनु ने भी मंत्रिपरिषद की आवश्यकता बल दिया था कि सरल कार्य के लिए मनुष्य के लिए कठिन होता है, विशेषकर महान फल देने वाला राज्य अकेले राजा के द्वारा कैसे चलाया जा सकता है, तो उसमें लिए मंत्रिपरिषद की आवश्यकता है। तो मनु ने पुष्यमित्र शुंग के समय इसकी आवश्यकता बल दिया है। मनु के अनुसार राजा को सात या आठ मंत्रियों की नियुक्ति करनी चाहिए। मनुस्मृति से शुंग काल के सुविकसित न्याय और स्थानीय शासन की जानकारी मिलती है। किससे? मनुस्मृति से। मनुस्मृति का वर्तमान विकसित रूप इसी समय का माना जाता है, शुंग काल का। तो मौर्यकालीन केंद्रीय नियंत्रण में इस समय शिथिलता आ गई थी, यानी वो उतना केंद्रीय नियंत्रण उतना नहीं रहा, विकेंद्रीकरण की शुरुआत हो गई, सामंतीकरण की शुरुआत हो चुकी थी। शुंग काल में यद्यपि पाटलिपुत्र राजधानी थी, यद्यपि ऐसा लगता है कि विदिशा का राजनीतिक और सांस्कृतिक महत्व ज़्यादा बढ़ गया था पाटलिपुत्र की अपेक्षा। अश्वमेघ इसने किया था, दो अश्वमेघ को उल्लेख मिलता है। पतंजलि के महाभाष्य में वर्तमान लटलकार के उदाहरण बताया गया, इहम पुष्यमित्र याजम, अर्थात यह हम पुष्यमित्र के लिए यज्ञ करते हैं। अयोध्या अभिलेख में पुष्यमित्र के दो अश्वमेघ यज्ञों का अनुष्ठान करने वाले में कहा गया है, दिश द्वि अश्वमेघ याजन किसे कहा गया है? पुष्यमित्र शुंग को द्वि अश्वमेघ याजन कहा गया है। ऐसा प्रतीत होता है कि जब उसने राजधानी में अपनी स्थिति सुदृढ़ कर ली तो उसने प्रथम अश्वमेघ किया था और दूसरा उसने शासन के अंत में किया होगा, जिसका उल्लेख मालवीय अग्निमित्र में भी हुआ है। इसलिए इसे काश्यप गोत्रीय द्विज कहा गया है।
धार्मिक नीति क्या है? तो धार्मिक नीति के बारे में उल्लेख मिलता है कि बौद्ध ग्रंथ दिव्य वेदांत और तिब्बती इतिहासकार तारानाथ के विवरण से पुष्यमित्र शुंग को बौद्धों का घोर शत्रु और स्तूप और विहारों का विनाशक बताया गया है। यानी इसने बौद्धों को मारा था, उनके स्मारकों को नष्ट किया था। दिव्य वेदांत से पता चलता है कि जब उसे लोगों से अशोक की प्रसिद्धि का कारण पूछा तो उसे ज्ञात हुआ कि अशोक ने चौरासी हज़ार स्तूपों का निर्माता होने के कारण प्रसिद्ध है, तो उसने चौरासी हज़ार स्तूपों को नष्ट करके प्रसिद्धि प्राप्त की। लेकिन ये एक संभावना है, जरूरी नहीं है सही हो। अपने ब्राह्मण पुरोहित की राय पे पुष्यमित्र ने महात्मा बुद्ध की शिक्षाओं को समाप्त करने की प्रतिज्ञा की। पाटलिपुत्र स्थित कुक्कुटराम के महाविहार को नष्ट कर दिया, परंतु करने गया था, परंतु एक गर्जना सुन के वापस लौट आया, ऐसी संभावना बताई गई है। उसके बाद उसने चतुरंगिनी सेना के साथ स्तूपों को नष्ट करता हुआ, चतुरंगिनी सेना मतलब हाथी घोड़े सब, भिक्षुओं की हत्या की, विहारों को जलाया और उसने घोषणा की कि मुझे जो एक भिक्षु का सिर दे देगा मैं उसे सौ दिनार दूंगा। तारनाथ ने इसकी पुष्टि की है। क्षेमेंद्र करता उदान कल्पलता में भी पुष्यमित्र चित्रण बौद्ध धर्म के संहारक के रूप में किया गया है, लेकिन अभी क्या सही है इसका कंप्लीट विवरण नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं ये बात का उल्लेख मिलता है कि बौद्ध धर्म के संहारक के रूप में इसकी भूमिका आती है। इसके समय में शुंगों के समय सांची और भरहुत से प्राप्त कलाकृतियों के आधार पर पुष्यमित्र के बौद्ध होने का मत स्पष्टता खंडित हो जाता है कि यदि वो बौद्ध धर्म का होता तो वो सांची और भरहुत के स्तूप का पूर्ण उद्धार कभी भी नहीं करवाता। तो ये इस बात को पुष्टि करते हैं वो बौद्ध धर्म का विनाशक नहीं था। भरहुत की एक वेष्टनी पे शुंगों के राज्यकाल में खुदा हुआ मिला है, तो जो शुंगों की धार्मिक सहिष्णुता का परिचय मिलता है। कुछ विद्वानों ने मत रखा कि सांची और भरहुत की कलाकृतियों का निर्माण बहुत से मित्र के उत्तराधिकारी शासकों ने करवाया कर, लेकिन इनसे भी उनकी धार्मिक सहिष्णुता सिद्ध नहीं की जा सकती, अलग अलग आरोप हैं। तो सांची और भरहुत के तोरणों का निर्माण दीर्घकालीन प्रयासों का परिणाम था, हेवेल ने कहा है, और इस समय के थे। शुंग काल की कला बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखना। और उत्तराधिकारियों के बारे में ज़्यादा कुछ आपको देखना नहीं है, अग्निमित्र आपको याद रखना है, ठीक है, ये स्पेशली आपको देखना है। स्वयं दिव्यदान का कथन था कि पुष्यमित्र ने कुछ बौद्धों को अपना मंत्री नियुक्त कर रखा था। पुराने के अनुसार पुष्यमित्र ने छत्तीस वर्ष तक राज्य किया और उसका शासनकाल संभवतः एक सौ चौरासी ईसा पूर्व से एक सौ अड़तालीस ईसा पूर्व का माना जा सकता है।